हरे किष्णा तो अब भगवत गीता के अध्याय संख्या एक में इसलोग संख्या च्यालिस तो यहाँ पर अब संजय दृतराष्ट से कह रहे हैं क्या कह रहे हैं एव मुक्तवा अर्जुना संख्या ऐसा कह करके तो श्री कृष्ण से ऐसा कह करके अर्जुन युद्भूम में क्या करते हैं रथ उपस्थ उपाविशत रथ के पिसले भाग में बैठ गए और विश्रिज ससरम चापम त्याग दिया उन्होंने क्या बान सहे धनुस को त्याग दिया सोग संबिग न मान सहा और सोग में उनका जो मन है वो पूरी तरह से डूबा हुआ है तो अर्जुन का मन जो है अब शोग में पूरी तरह से डूबा हुआ है तो तात्पार में प्रहुपा लेखते हैं अपने सत्क्रू की इस्थि का अब लोकन करते समय अर्जुन रथ पर खड़े हो गई थे किन्तु वे शोग से इतने संता थोठे कि अपना धनुस बान एक उड़कर रथ की आशन पर पुना बैठ गए तो पहले अर्जुन ने बड़े उत्साहे के साथ में धनुरुद्यम में पांडवा धनुस उठा करके और अर्जुन ने श्री किष्ण से कहा था कि मेरे रथ को दोनों से नाओं के बीच में खड़ा करिये तो बहुत उत्साहे था अर्जुन का लेकिन अब अर्जुन का जहें उत्साह एकदम खतम हो गया और शोग में डूब करके वो जो है रथ में बैठ गए रथ के पिसले भाग में बैठ गए शोग संभिक नमान सहा तो यहां पर शोक किस प्रकार का है यह भौतिक शोक है जो अग्यान से उत्मन शोक है लेकर जीता की अठहर में अध्याइं कि क्या है रौजुन के कि उत्मने तुम्हारा मोह नष्ध Stephen करें तो इस लोक संग के तिहतर में अर्जुन कहते हैं क्या करें नष्टु मुहा इस्म्हत्य लभधा कि मेरा मोहो नष्ठ हो गया है तो भगवत गीता का जो प्रारभ होता है तो उसमें अर्जुन मोह से बिचान हो जाते हैं और भगवत गीता कि अंत में उनका मोह नष्थ हो जाता है तो इस प्रकार से अर्जुन कहते हैं इस्थितोस्मिकत संदेहा अब मैं बिना किसी संदेह के खड़ा हूँ करिशे बचनमतव मैं आपके बचन का पालन करूँगा तो भगवत गीता का जो अब देश है ये हमारे मोह को नस्ट करने के लिए है अब हम शोक पर वचार करेंगे कि अर्जुन का जो शोक है वो किस प्रकार का है दो प्रकार का शोक होता है ये तो ज्यान से उत्पने शोक होता है और दूसरा है अग ज्यान से उत्पने शोक तो ज हमने भगवान की सेवा को छोड़ा और बहुत एक संसार में बहुत एक प्रकृति को भोगने के लिए आए और दुखों के जाल में फस गए तो इस प्रकार का जो शोख है जब भक्त करते हैं तो ये ग्यान से उत्मने शोख है इसका अच्छा परिनाम होता है जैसे महराज कुल सेखर ने मुकुंद माला इस्तोत्र में एक इस लोग लिखा है उसमें वो कहते हैं श्रीमन नाम प्रोच नारायन आख्यम के न प्रापुर्वांचितम पापिनों भी कि श्री नारायन के नाम का जब करके किटने किटने पापी हैं उन्होंने अपनी सब वांच्छायए पूली कर ली हानहा पूरवं वागपृव्ष्थान्न तसमिन परंतु हाए हम पहले से ही इस नाम को नहीं लेते रहे हमने पहले से ही इस नाम को नहीं लिया तेने प्राप्तम गर्भवासादी दुखम इस कारण से हमने गर्भवास के अनेक प्रकार के दुख प्राप्त किये तो यह जो शोक है यह आध्यात्मिक शोक है और इस शोक के द्वारा हम जो है सचेत हो कि आगे से हमें क्या करना है जैसे अजामिल और ने शोक किया जिस समय उसने नारेयन नाम का अचारन किया और विश्णु दूथ आ गए और उन्होंने नरखर्म जाने से अजामिल की रख्षा कर लिए और फिर विश्णु दूथ भी चले गए तो अजामिल सोचने लगा कि य और होने कैसे मेरी रक्षा की, यह जो नारहन का इतना पवित्र नाम है, मेरे मुख से कैसे निकला, और मैं कितना पापी हूँ, मुझे तो नरक में जाना चाहिए था, तो इस प्रकार से उसने शोक किया, कि मैंने अपने माता प्रता की सेवा नहीं की, और अपनी सुन्दर और सुशीला पत्ने का त्याग कर दिया, और वेश्या की संगती की, और सब प्रकार की जुआ, बेविचार, नसा, मानसाहाथ, इन समय अपना जीवन बिताया, मैं कितना पापी हूँ, तो इस प्रकार का जब शोक किया उसने, अचामिल ने, तो फिर क्या हुआ, इसका परिणा कि उसने वेश्या का घर त्याग दिया, हरिद्वार में गया, विश्नु मंदर में सरनली और भगवान की भक्ती का अभ्यास किया, और इस प्रकार भक्ती की अभ्यास के द्वारा, उसकी चेतना इतनी पवित्र हो गई, कि फिर वही विश्नु दूत, जो उसकी नरक से रक् तो ये शोक जो है ये उप्योगी है कि हमें शोक इस प्रकार से करना चाहिए है कि हम इस भहते संसार में क्यों आए हमसे भगवान कृष्ण की सेवा नहीं हो पा रही है तो हे कृष्ण मुझे अपनी सेवा में लगाई है तो इस प्रकार की जो हमारी चिंता होती है हमारी जो तो इसके द्वारा भगवान हम से संतुस होते हैं और हमें सहारा देते हैं और गीता के अंतिम उब्दियस में अठार में द्याए कि इस लोग संगे अच्याशन में किर्ष्ण कहते भी हैं कि अहमत्वा सर्वय पापव्यो मोख्षे श्यामी मा सोचा कि मैं तुम्हें सब पापों से मुक्त कर दूँगा तुम शोक मत करो इसकार थे कि अर्जुन शोक कर रहे हैं और अर्जुन अब जो शोक कर रहे हैं वो सही प्रकार कर सोक कर रहे हैं कि वे किस प्रकार पापों से बंद गए हैं और कृष्ण अगर रक्षा करेंगे तो मेरी रक्षा हो सकती है और कृष्ण कहते हैं कि हाँ मैं रक्षा करूँगा तुम शोक मत करो मेरी सरण में आओ तो हम कृष्ण के सरण में जाएं और इस प्रकार से कृष्ण हमारे शोग को दूर करें तो यहाँ पर अध्याय समाप्त हो रहा है और इसी बिंदु पर अध्याय समाप्त हो रहा है कि अर्जुन निर्ण ने ले लिया है कि वे युद्धिन नहीं करेंगी Hare Krishna